अरे कब तक धोती, लूंगी, सारी, 500 रुपया दारू का एक पववा पे बिको गए और बंद करो या इतने मनीश कस्टेप को अंदर जेल में डालोगे गर गर में मनीश कस्टेप पैदा होने वाला है और हो रहा है जातपात से उपर उठा लोग, एक साथ मिलके और एक बार दोसर सरकार के मोका दा ताकि उखो एक बार काम करवाओ फुल बहुमत में, ना तब भिहाई डूबल रही है डूब जाई हाँ तो मैं भी देश का प्राइम मनीश्टर हूँ अनपर चुनाव लड़की जीत सकता है, अब पत्रकार हो क्या वो अनपर आदमी है मनीश का सेब क्वालिफाइड परसन है ना, हम लोग उस राजे से हैं जहाँ बुद्धिज्म का जनम है, जैनिज्म का जनम है, सिखिज्म के दस्वे गुरू का स्थान है जहाँ एक से एक बरे बरे यूनिवर्सिटी हुई, बिहार को आदी गुरू बोला जाता है मतलब वहाँ पे संकराचारी का डिबेट हुआ था संक्राचारे का डिबेट हुआ था जिस राज्जी में तो आप इतने महान-महान चंद्रगुप्त मौड एक असासन जिस राज्जी में रहा इतने महान-महान लोग वहार है उस राज्जी को अपने सिर्फ एक लेबर प्रोडूसर राज बना दिया है एक से एक फेक न्यूज पेडलर्स घूम रहे हैं चाइनीज एजेंट घूम रहे हैं जो न्यूज फेक फैला रहे हैं उन पे आप एकसर नहीं ले रहे हो उनको एरेस्ट नहीं करा रहे हो लेकिन एक फडीक आदमी मिल गया जो सच बिहार की उन्नती के लिए जो लर रहा था प्रश्थ के लिए उन्नती क्लिए ने बिहार के लिए उसको दो श्टेकों मिल और इसली के ते लिए जकी संखा रहे है और जैसे उनकी वीडियो आती है आप लोगों की प्रतिक्रिया क्यों शुरू हो जाती है प्रतिगे हमारे लिए तो प्रेम है हम तो हमेशा समर्थन दिये मनिश कसे अपको और आदमी किसका समर्थन करता है गलत आदमी का तो नहीं कर रहे हैं चुप उसी के नजर में रहे हैं जिनको एक्सपोज कर रहे हैं एक पत्रकारी आपको पूरे भारत में मिला था इसका रोड़ा में वीडियो बना के पोस्ट कर रहा हूं तो क्या मेरे से कुछ स्रेटिफिकेट मिलेगा प्रूप मानोगे भारत का हर नागरिक अपने पत्रकार बोलना है अपको डर लगता है गी नहीं लगता है जो आप इस तरह के ब्यान अरे वही हम बाबा के स्टेट में हमें क क्या दर्साना चाहते हो समाज में कि कल जो भी बिहार के उन अती और सच के लिए लड़ेगा उसको रिष्ट करवा दो फिर आप खबर भारत देखना शुरू कर चुके हैं मनीश कश्यप की जो वीडियो आई है उसके उपर आपने कई लोगों की टिपणी सुनी होगी कई लोगों के अंदर जो भरास इतने महीनों से दभी थी बीते छे महीनों से जबसे मनीश कश्यप के ऊपर का समर्थन करता है गलत अदमी का तो नहीं कर रहे है चुप उप उसी के नजर में रहे ना इन जिनको एक्स पोज कर रहे है भारत में और तो कोई नहीं बोल लहा है अब दो स्टेटों के बीच की लड़ाई में एक आदमी को निर्दोस आदमी को अब दबोच के और इसलिए फसा दिये क्योंकि वो आपकी सचाई दिखा रहा है क्या लेबर भगाया नहीं जा रहे थे एमके स्टिल जो भी था तमील नडू का जो केस था वहां से क्या भगाया नहीं जा रहा था मना तो कर रहे हैं कि नहीं भगाया जा रहे थे इसलिए तो गवर्मेंट के खिलाफ गया है ना अच्छा एक बात बताओ और वीडियो जो मजदूर बना बना के वैरल कर रहे थे वही चीज जो सब फेक है आपका चारा घोटाला जैसे फेक है ना वैसे यह भी वी फेक है जैसे पुरे बिहार के कुछ-कुछ लोग मानते हैं जैसे चारा घोटाला नहीं हुआ था वैसे ह वो लोग वही मानते हैं कि बिडियो फेक था आपको लिटरली एक बात बता रहा हूँ यही चीज सेम चीज चिराग पासवान ने भी बोला था कि आपका जो वहां से मजदूरों को भगाये जा रहा है मजदूर रोते हुए अपना बिडियो बना रहे हैं कि हमें अपने भा को जोहां की राजनीती के जो भी नेता हैं उनको सपोर्ट करने के बज़ा उसका साथ छोड़ रहे हैं और उस आदमी को पकर रहे हैं जो आदमी कल तक लड़ रहा था अच्छा मैं आपसे बात पूछना चाहता हूं एक बात बताओ क्या एंडिये सरकार जो बीजेपी और जो नितीज़ बाबु की जो सरकार थी, जो गड़ बंदन की बनी हुई थी क्या उसके चीज़ों को इक्स्पोज कर रहे हैं तो बीजेपी तो नहीं किया लेकिन आपको इतना चुप गया कि एक आदमी को अपने इतना टार्गेट करके और इतना बिभा कोई क्राइम नहीं एक से एक फेक न्यूज पेडलर्स घूम रहे हैं, चाइनीज एजेंट घूम रहे हैं, जो न्यूज फेक फैला रहे हैं, उन पे आप एकसर नहीं ले रहे हो, उनको एरिस्ट नहीं करा रहे हो, लेकिन एक फडीक आदमी मिल गया, जो सच बिहार की उन्नती के लिए जो लड और उनके उपर एक बात ये कई जारी है, क्योंकि उन्होंने तेजस्वी आदफ से पंगा ले लिया, इस वज़े से ओ फस गए, उन्होंने कहा था कि मतलब जैसी ही जेल से बाहर निकलूँगा, एक सो असी दिन बाद तुमारी सरकार गिरा दूँगा, तो ये टिपणी के एक पत्रकार के मुझे से अच्छी लगती है, लोग बात करते हैं, एक बात बताओ, फ्रीडोम बोला जाता है ना प्रेस है, प्रेस को तो कुछ भी अधिकार है, अब आप मुझे किसी बातों में फसाने के लिए आप कुछ भी पूच सकते हो, तो मैं तो जबाब देना को पूरे भारत में मिला था, इसका मतलब तो आए दिन जितने लोग परधान मंतरी के खिलाब अंट संड बोलते हैं, उल्टा सिधा गाली कलोज देते हैं, तो इसका मतलब तो परधान मंतरी और बरे पद्ध पे हैं, वो इसका मतलब क्या करें, सब को ठुसने लगे, ऐसे देश चलेगा, ऐसे राष्ट चलेगा, ऐसे स्टेट चलेगा, इसका पत्रकार कहा है, वो क्या करते हैं, यूट्यूबर है, एक बात बताओ, अच्छा चलो, कुछ भी कोई नहीं है, अगर मेरे आखो के सामने कोई घटना हो, आप एक नॉर्मल बात बताओ, छोड़ो, सर् भारत का हर नागरिक अपने आप में पत्रकार है, अब मेरी मानों तो क्यों, अगर आख के सामने आपको कोई घटना होता है, आपके सामने कुछ भी गलत देखते हो, तो गलत के खिलाब गलत बोल दो के तो अब तो खुद वो भी अब भी हो गए न, अगर मानो मन इसका से पत्रकार करने हैं, अपना बढ़ियां बेश दे रहे हैं, बिहार के चीजों के लिए बोले हैं, कल मेरे सामने कुछ घटना हो गई, मैं कुछ नहीं हूँ, मा इडेंटिस्ट हूँ, अपना आया मैंने वीडियो बनाया, मैं पोस्ट कर दिया, अब मेरे को दिन में रोज दो लोग आपका bridge खड़ाब बन रहा है, road खड़ाब बन रहा है, आपका infrastructure खड़ाब है, और यह जो infrastructure बोल रहे थे जो, तो जस्वी जी, इन जैसे परहे लिखे लोग जो engineering करके जो बनाते हैं, चीजों को, तो वो बोल रहे तो ठीक है, और एक आदमी आपका exposure कर रहा है तो बोलने से क्या होता है बोलने को तो कुछ भी जुम्लेबाजी कर दो इनफरा चक्चर देखे अपना जो बोले है नँफरा चक्चर को बहुत सुधारे पहले क्या बोलना है स्विया दफ से आपको डर लगता है कि नहीं लगता है जो आप इस तरह के ब्यान देगा हम बाबा के स्टेट में हमें क्यों डर लगेगा और दूसरी चीज दूसरी चीज आप कैसे रहें कभी तो बिहार जाएंगे हैं तो बिहारे से हाँ तो बीहार जाओगे तो पकरवालो उठोआ लो और आप एक जनता को जो पूछ बोलना चाहता है आपको इतना बात करवा तूछ अपने आपसे पूछो कि हुम आपको जैने को वोट देने को तो के ट्रीट करलो जुदी निए भूमे मार के बदमासी कर के निकल गई इसको बोलते हो आप क्या दर्साना चाहते हो समाज में कि कल जो भी बिहार के उन्नती और सच के लिए लड़ेगा उसको रिष्ट करवा दो तो आप अपना उन्नती के लिए आप लोग क्या लड़ेंगे इतना साल से अब एक बात बताओ लोग क्यों हमें साथ ब्यार टर्म सुनते ये डोनेट करता है कि मास लेबरर का प्रोड्यूसर है क्यों बाकी स्टेटों में आप इतना लोगों को सेंड करते हो इसका मतलब तो बाकी जो स्टेट कोश्चन रेज करते हैं कि ये लोग भाई दूसरे दूसरे स्टेट से हमारी नोक्रिया खाते हैं हमारे लोग के काम चीनते तो मेरे को नहीं लगता हो गलत है आप हमें सबसे पहले अपने स्टेट के लोगों से पूछना होगा कि भाईया हमारे नेताओं से कि आप क्या कर रहे हो आप क्या रोजगार जिनरेट कर रहे हो कि आपके लोग आपके स्टेट छोड़ दिये हो मतलब फ्री फोकट कर दर्वाजा खोल दिये हो जाओ भारत में घुज जाना है काम करके आओ कामा के आओ कोरोना में जब लोग छोड़ छोड़ के घर आ रहते हो तो आपसे समलाल नहीं रहा था बोलने का मतलब है ना ये एक पल्टू चाचा हो गए और एक चारा घुटला चाचा हो गए एक दूसरे के जो अल्टी पटली कर रहे हैं ना सरकार किसी के साथ गटबंदन कर लेते हैं फिर मिल जाते हैं फिर सीट प्यारा नहीं लेगा कुछ अनबन हो गई सीटों को लेकर फिर यहाट गए फिर मिल गए तो कर क्या रहे हो आप एक दूसरे के हो कल तक एक दूसरे को गाली गलोज देते रहते हो पिर आते हो मिल जाते हो फिर चाहिए पीरियो कर तो इनका रोज का हो गया है यह पता है किसको समझना चाहिए मेरे उपर दिखाओ बिहार की जनता आप सभी देख रहे हैं या तो बोलिये तो मैं भोजपुरी में डिलीवर कर देता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि भोजपूरी में बोलाता नि अगर उहां के लोग देखा था तो भाईया एकके को ताहलों से रिक्वेस्ट बा कि तू लोग देखा कि के करा के भोट देता रहा हूँ और का भोट देता रहा का देख के तो भाईया छोड़ा ही चाचा भती जाके यहां बुद्धिज्म का जनम है जैनिज्म का जनम है सिखिज्म के दस्वी गुरु का स्थान है जहां एक से एक बड़े बड़े यूनिवर्सिटी हुई बिहार को आधी गुरु बोला जाता है मतलब वहाँ पे संक्राचारी का डिबेट हुआ था संक्राचारी का डिबेट हुआ था जिस राज्य में तो अप इतने महान-महान लोग वहाँ रहे उस राज्य को आपने सिर्फ एक लेबर प्रोडूसर राज बना दिया है और आपको मेरी बात अगर बुरी लगती है तो भाई एक बार आप अपने मेरे को तो गाली दे देगा लोग आपने राजिनीती के उपर इतने टेका टिपणी की मनीश कशप ने भी अभी एक टिपणी किया और उनोंने साफ तोर से घुशित कर दिया कि अब वो भी चुनाओ में उतरेंगे और उसके बाद बिहार बदलने की बात करेंगे तो क्या एक पत्रकार को चुनाओ में उतरना चाहिए अनपर चुनाओ लड़के जीत सकता है अब पत्रकार हो क्या वो अनपर आदमी है मनीश कश्याप क्वालिफाइड पर्सन है ना सिविलियन इंजिनियर है ना एक बात बताओ मतलए मैंने गोत आपको सवाल पहसी आ रहा है कि आप ये बोल रहे हो कि एक परहा लिखा आदमी चुनाओ लड़े तो गलत है और एक उठाच आप लोग नवी आइटवी फेल लोग चुनाओ लड़के जीतता है राजनीतिक परिवार से हैं अच्छा तो परहाई क्या फैदा